हेलो एवरीवन, exam review में आपका स्वागत है। आज के लिए अपडेट ये है, जो एसएससी का जो PHASE 9 का एग्जामिनेशन होने वाला है, तो उसके लिए आपको अंदर क्या-क्या ले जा, लेके जाना है। जिन लोगों का फर्स्ट टाइम कोई एग्जामिनेशन है या फिर अगर, उम, और भी एग्जामिनेशन देते हैं, तो कुछ एग्जामिनेशन की जो मतलब जो इंपॉर्टेंस होती है ना, उसमें जो जो आइटम्स ले जाने हैं तो वो कुछ चेंजमेंट होता है। जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको लेके ही जानी है, जिनके बिना आपको एडमिशन अलाउ नहीं करेगा, है ना, वो चीज़ें कुछ ये हैं। नंबर वन, एडमिशन सर्टिफिकेट, मतलब जो आपका एडमिट कार्ड है, ठीक है, जो फर्स्ट पेज है जिसमें आपकी सारी डिटेल्स दी गई है। नंबर टू, जो, अ, आपको दो colour photo size, passport photo लेके जानी है, जो आपकी इवन अगर मोस्ट पॉसिबल हो ना तो जो आपने एडमिट कार्ड में, अ, जो आपने फॉर्म में लगाई हो वही लेके जाए, ठीक है। अ, तो और दो, और तीसरा है, अ, एक वैलिड फ़ोटो आईडी प्रूफ, आपका आधार कार्ड हो, वोटर कार्ड हो, है ना, डी एल हो, है ना, पैन कार्ड हो, इवन कोई भी हो, लेकिन एक चीज़ बिल्कुल मैंडेटरी है, उसमें जो भी एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन दी गई हो, नाम, फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ आपकी, वो exact to exact one to one, आपके उससे मैच करनी ही चाहिए जो आपके, अ, एडमिशन सर्टिफिकेट मतलब एडमिट कार्ड में दिया गया है, ठीक है। तो और चौथी चीज़ है face mask. Face mask mandatory है। अभी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में आप कहीं पे भी जाएंगे, इवन मतलब कहीं पे भी आप अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर कोई, अ, अ, मतलब कॉन्फ्रेंस वगैरह भी अटेंड करने जाएंगे तो वहाँ पे भी फेस मास्क ऐड है। तो यहाँ पे ये मैंडेटरी है, फेस मास्क आपको अंदर हंड्रेड परसेंट लेके ही जाना है अपना, ठीक है। हैंड सैनिटाइज़र की बोतल फिफ्टी एम एल की आप कोई भी ले जा सकती हैं, ठीक है, ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए ये चीज़ है। अगर आपको पानी ले जाना है तो, अ, अ, पारदर्शी पानी की बोतल आप ले जा सकते हैं, ट्रांसपेरेंट, ठीक है गाइस। और एक चीज़ और बिल्कुल ध्यान रखें, एडमिट कार्ड के साथ, अ, आई थिंक सिक्स पेज पे है, सिक्स या फिर, अ, सिक्स पेज पे है जो हमारा, मैं आपको नीचे दिखा के दिखा देता हूँ, अ, डिक्लेरेशन, जो सेल्फ डिक्लेरेशन है कोविड नाइन्टीन वाला, ये, ये बात आप ध्यान रखिए। ये वाला जो पेज है ना, ये आपको हंड्रेड परसेंट निकलवाना है अपने एडमिट, एडमिट कार्ड के साथ साथ, अ, ठीक है, क्योंकि इस, ये आपको वहाँ पे जमा होगा और हंड्रेड परसेंट जमा होगा। इसके बिना आपको वहाँ प्रिंट करवाना पड़ सकता है। और आप जानते ही हैं एग्ज़ाम सेंटर पे जो आसपास होते हैं ना, तो प्रिंट के थोड़े वो एक्स्ट्रा ही पैसे लगते हैं वहाँ पे, तो भले वो फोटो स्टेट करके दे, लेकिन वो पूछे, अ, पैसे कितने भी मांग सकते हैं, दस, पंद्रह, बीस जो भी है, फिर आपको देना ही पड़ता है। तो इसलिए आप पहले से ही अपना करवा के जाइए और पूरी डिटेल इसमें जो भी दी गई है, है ना, वो आपकी सारी भर दीजिए। तो ओके गाइस, बस यही जो मेन चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, जो जिसके बिना आपकी एंट्री नहीं होगी, ये बात आपको मैंडेटरी है, ठीक है गाइस। अब जैसे कि पानी की बोतल है, पानी की बोतल, हाँ, तो पानी की बोतल थोड़ा आप, वो आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है, ये मैं, अ, वो मतलब मैंडेटरी है, लेकिन वो आपके ऊपर डिपेंड है। मतलब मेन चीज़ ये है ना, मैंडेटरी इन द सेंस कि अगर आप अंदर जाके पानी मांगें और वहाँ नहीं मिले तो फिर आप मतलब ये चीज़ कह नहीं सकते, क्योंकि उसमें उन्होंने पहले ही लिख दिया है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चक्कर मतलब आप जो भी एग्जामिनेशन आप देने गए होंगे तो किसी में भी कहीं पे भी पानी वगैरह की सुविधा थोड़ी नहीं मिलती है, केवल वॉशरूम वगैरह के लिए ओके है, ठीक है गाइस।
ये थोड़ा सेफ्टी के पर्पज़ से है। तो अब सब्जेक्ट वगैरह जानते होंगे। और ये बात आप देने की है, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये जो मेरे पास एडमिट कार्ड है ये पंद्रह पंद्रह मार्च पंद्रह मार्च का है है ना। और ये जो शिफ्ट है ये बारह से लेके एक बजे वाली है। तो इसमें जो रिपोर्टिंग टाइम है वो स्टार्टिंग होगा साढ़े दस से लेके साढ़े ग्यारह बजे गे, गेट क्लोज हो जाएगा, ठीक है। जो भी आपका एग्जामिनेशन का जो वेन्यू रियल टाइम होगा ना एग्जामिनेशन का, उससे आधे घंटे पहले गेट क्लोज, ठीक है। आपको हर हालत में कोशिश करना है साढ़े दस से लेके साढ़े ग्यारह के बीच में हर हालत में आपको एंट्री लेनी है। और एक बार मैं बता दूँ, अगर साढ़े ग्यारह पे अगर गेट क्लोज है ना, तो आप मान के चलिए हर हालत में आप पौने ग्यारह तक सेंटर पे पहुँच जाइए, क्योंकि कुछ कुछ सेंटरों पे भीड़ ज़्यादा होती है तो इसलिए टाइमिंग ज़्यादा हो जाता है। फिर फिर थोड़ी दिक्कत जो होती है फिर वो आपको दिक्कत होती है, क्योंकि आप लेट पहुँचेंगे, क्योंकि वो ये कहेंगे कि हमने तो कहा था आप साढ़े दस बजे जाइए, एंट्री साढ़े दस पे शुरू हो जाती है, जैसा कि इसमें दिया गया है, ठीक है गाइस। तो अपना आप, आपका पेपर है, है ना, आपका टाइम है, आपको पेपर देना, आपको जॉब लेनी है, तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है, ठीक है गाइस, कि टाइम पे पहुंचना है, ठीक है। अ, तो और एक बात मैं आपको बता दूं, जो बंदा ग्यारह बजे तक भी पहुंच जाता है ना, वो ऐसा नहीं होता कि उसकी एंट्री नहीं होती, लेकिन हाँ जो सवा ग्यारह के बाद पहुंचता है ना और भीड़ बहुत ज़्यादा है तो दिक्कत हो सकती है। मैंने भी बहुत सारे सेंटर देखे हैं, कानपुर, आगरा, है ना, कानपुर, आगरा, मेरठ में, है ना, बहुत सारे सेंटर ऐसे देखे हैं जहाँ पे लोगों को फिर वो रह जाते हैं कभी-कभी। तो गाइस प्लीज़ ऐसा रिस्क बिल्कुल भी मत लीजिए।